So hello friends, welcome back to my channel Trader Shifu. और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं compounding. सो बेसिकली मेरे नॉलेज के बेस में ट्रेड प्लेस करूंगा और compounding कितने भी लेवल तक जा सकती है, बेसिकली दो तीन चार कितने भी लेवल तक, ठीक है। जब तक हमको एकदम सही अपॉर्चुनिटी मिलेगी तब तक हम ट्रेड प्लेस करेंगे। तो यहाँ पे हमको फर्स्ट बारी में एक सही अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। सो मैं यहाँ पे buying की साइड में चला गया हूँ। अब buying की साइड में जाने का एकदम सिंपल रीज़न है, क्योंकि यहाँ पे wick का लेवल था। अब मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे ट्रेड प्लेस करता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं किसी की भी नॉलेज को यहाँ पे इंक्लूड करके ट्रेड प्लेस करता हूँ। मेरे पास जो नॉलेज है उसी के बेस में ट्रेड प्लेस करता हूँ, जो मैंने टाइम मार्केट को दिया है उसी के बेस पे। सो इसीलिए मैं आपके लिए एक और रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, छोटी सी रिक्वेस्ट है जो आप ही सिर्फ फॉलो कर सकते हो, ठीक है। आपको क्या करना है कि ये जो wick होती है, ठीक है, binary मार्केट में क्या होता है, wick का लेवल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे मैंने यहाँ पे इसको देख के ट्रेड प्लेस की तो मेरे अकॉर्डिंग ये इस wick को फुलफिल करेगा। सो, आप क्या करना है कि कमेंट में ज़रूर से बता देना है wick से रिलेटेड आपके माइंड में जो भी डाउट है वो आपको कमेंट में ज़रूर से लिख देना है, क्योंकि मैं उन्हीं डाउट को कंबाइन करके एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा जिसमें पर्टिकुलरली हर एक टॉपिक को क्लियर करूंगा, और वो भी एकदम सही टॉपिक, मतलब जो भी आप कमेंट करोगे उन सभी टॉपिक को पिक करूंगा, एक को भी नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। शाम पाँच बजे तक आपके पास टाइम है, तो जो भी वीडियो को देख रहा है प्लीज़ एक छोटी सी रिक्वेस्ट बस यही है कि प्लीज़ वीडियो को वीडियो में कमेंट जरूर से कर देना wick से रिलेटेड आपके माइंड में जो भी डाउट है, ठीक है, छोटा बड़ा जो भी डाउट है कमेंट कर देना, ठीक है। सो ये तो रिक्वेस्ट होगी आपसे, I hope आप इसको फॉलो कर लोगे। अब यहाँ पे wick को देख के हमने क्यों यहाँ पे ट्रेड पेश की, अब मेरी जो नॉलेज है वो यहाँ पे क्या कहती है कि wick में, ठीक है, wick में आपको दो बातें क्या नोटिस करनी है कि सबसे पहले तो वो जो wick है उसमें buying की साइड में अगर जैसे ये buying कैंडल बनी, अगर इसमें सेलिंग का प्रेशर आ रहा है तो नो डाउट यहाँ पे buying की साइड में जाना चाहिए। और सेकंड जो मेन पॉइंट है वो क्या होता है, मेरी नॉलेज के बेस पे बता रहा हूँ, ठीक है। Wick में सिर्फ वही कैंडल को फुलफिल करता है, बेसिकली करता तो क्या पता सभी को होगा, जैसे यहाँ पे ये ये मेरी नॉलेज से बाहर है, ठीक है। मेरी नॉलेज क्या कहती है कि wick में सिर्फ वही कैंडल को फुलफिल करता है जो डोजी बनी हो। जैसे ये आप देखोगे तो इतना तो मुझे लगता है कि इतना तो आप सबको पता होगा कि डोजी कैंडल क्या होती है, then hammer क्या होती है, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि buying और सेलिंग का जो गेम होता है वो क्या होता है। जब आप buying और सेलिंग के गेम को समझ जाओगे कि किस कैंडल में किस मूवमेंट पे कितनी ज़्यादा buying या सेलिंग आई है, तो नो डाउट आप wick के लेवल को भी आइडेंटिफाई कर लोगे। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, सो मैंने आपको क्या बोला, डोजी होनी चाहिए। अगर इसको देखोगे ये थोड़ी बहुत डोजी है, थोड़ी बहुत ही है क्योंकि यहाँ पे पूरे नहीं है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे ये भी एक डोजी है, क्योंकि जितनी buying और सेलिंग का मूवमेंट है यहाँ पे wick में उतना यहाँ पे शो भी कर रहा है। सो इस wick को भी मार्केट ने फुलफिल किया, इसको नहीं किया, क्यों मतलब सॉरी, इसको भी मार्केट ने फुलफिल किया है, लेकिन यहाँ पे मैं ट्रेड प्लेस नहीं करता। सो बेसिकली जहाँ पे मैं ट्रेड प्लेस कर सकता हूँ वहीं पे आपको बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं buying की साइड में चला जाता, लेकिन यहाँ पे मैं नहीं जाता क्योंकि जो डोजी है वो बहुत ही ज़्यादा छोटी बनी है।
यहाँ पे मैं चला जाता क्यों, क्योंकि यहाँ पे एक wick का जो लेवल है वो बड़ा भी बना है, लेकिन यहाँ पे जो डोजी कैंडल होती है वो भी बनी है, ठीक है। आपको कैंडल की जो लेंथ होती है उससे ये जस्टिफाई नहीं करना कि वो डोजी एक स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे ये बनी एक डोजी कैंडल ही है, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि जो buying और sellin का गेम होता है वो भी आपको प्रॉपर क्रैक करना होगा। इसीलिए मैं क्या चाहता हूँ कि आपके जो भी डाउट है उसी के बेस पे पूरा एकदम एक पर्टिकुलर मेरा टाइम इन्वेस्ट करूँ, जिससे कि मैं हर एक टॉपिक को आपको ढंग से एक्सप्लेन कर पाऊँ। सो उसमें मे भी दो से तीन दिन का टाइम भी लग सकता है, तो वो टाइम भी आपको मुझको देना पड़ेगा, जिससे कि मैं एकदम सही नॉलेज आपके साथ में प्रोवाइड करवा पाऊँ, ठीक है। सो प्लीज़ जल्दी से ये एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप सबसे, जल्दी से ये कमेंट कर देना। जो भी वीडियो देख रहा है प्लीज़ कुछ ना कुछ भी कमेंट करना, चाहे वीडियो अच्छा लगा हो, कौन सा पॉइंट अच्छा लगा हो, कैसा भी, पर कमेंट जरूर किया करो, ठीक है। यहाँ पे इस wick को क्यों फुलफिल करेगा, सबसे पहला रीज़न क्या है, यहाँ पे wick बनी एकदम हेल्दी wick है, मतलब ऐसे छोटी wick नहीं बनी है, जैसे आप ये देखोगे ये एकदम छोटी wick है। Then second reason, second reason यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक सपोर्ट का लेवल भी था, ठीक है, और यहाँ पे एक वी पैटर्न का फॉर्मेशन कंप्लीट हो चुका है। सो मैं अगर ये बताना चाहूँ, सो बहुत लोग क्या करते हैं कि वीडियो में wick के लेवल को बता देते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ये बताया कि wick बनी तो इसको फुलफिल किया, लेकिन आप ये भी देखा करो कि क्या सिर्फ wick के लेवल को ही फुलफिल कर रही है, क्योंकि यहाँ पे वी पैटर्न का लेवल था उसको भी मार्केट ने यहाँ पे रेस्पेक्ट दिया है। सो दो तीन चीज़ों को कंबाइन करके हमेशा चला करो, ऐसा नहीं कि wick का लेवल है तो मतलब wick को ही फुलफिल करेगी तो हमें और किसी लेवल को ना देखे। सो और किसी को ना देखना भी आपके लिए बहुत बड़ा रिस्क की बात है, ठीक है। तो सभी नॉलेज को कंबाइन करके फिर ट्रेड प्लेस किया करो। अब यहाँ पे wick को क्यों फुलफिल करेगी, क्योंकि यहाँ पे जैसा मैंने आपको बोला कि यहाँ पे क्या था, एक wick का लेवल था जो इस पॉइंट पर हाई जाके बना चुका था, तो ये जो wick है वो एकदम सही wick बनी है, तो इसको मार्केट फुलफिल कर सकता है, मतलब छोटी नहीं बनी है, ऑब्वियसली जो कैंडल है उसके अकॉर्डिंग बनी है। Then second reason क्या है कि ये एक डोजी कैंडल बनी है, ठीक है। सो डेफिनेटली इस wick को मार्केट को फुलफिल करना चाहिए था, और बैक में आप देखोगे तो बैक में भी मार्केट ने फुलफिल किया है। यहाँ पे ये जो wick बनी ये भी एक डोजी कैंडल है, इसकी wick को भी मार्केट ने फुलफिल किया। ये बनी ये एक डोजी कैंडल, इसको भी मार्केट ने फुलफिल किया, ठीक है। सो ऐसे ही मार्केट ने फुलफिल किया है बैक में भी। इसमें आपको दो से तीन बातों का क्या ध्यान रखना है कि एक दो ट्रेंड के अकॉर्डिंग होना, जैसे यहाँ पे buying का ट्रेंड था तो इसको फुलफिल कर चुकी है मार्केट, sellin का ट्रेंड था तो इसको भी फुलफिल किया, फिर से इस पॉइंट पे वी पैटर्न का या हॉरिजॉन्टल लाइन का लेवल आ चुका है तो इसको भी मार्केट ने फुलफिल किया, ठीक है। तो ऐसे दो तीन बातों को कंबाइन करके ही ट्रेड प्लेस करना चाहिए। अभी मैं चाहता तो यहाँ पे क्या बोलता कि यहाँ पे wick की लेवल बना, इसको मार्केट ने फुलफिल किया, और मैं चाहता तो कुछ भी एक्सप्लेन नहीं करता, जैसे हॉरिजॉन्टल लाइन। फिर आपको क्या डाउट आता है कि ये तो हॉरिजॉन्टल लाइन की वजह से यहाँ पे इसने फुलफिल किया है, मतलब यहाँ पे wick के लेवल के ने कुछ भी वर्क नहीं किया है। तो बेसिकली ऐसा कभी भी नहीं होता। ये जो लेवल है, अगर मैं आपको सही से बताऊँ तो मैंने ये जो लेवल है, ये वी पैटर्न है, ये सब आपको मैं बाद में एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये मैंने पहले नहीं देखा था। मैंने पहले सिर्फ यही देखा था कि यहाँ पे एक wick का लेवल था, डोजी कैंडल बनी है, जो मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग एकदम सही बन चुकी है, तो यहाँ पे नो डाउट इसको फुलफिल करना चाहिए। बस इसके अलावा मैंने कोई भी पॉइंट को नहीं देखा था, लेकिन आपको इन सभी पॉइंट को देखना है कि कलर पैटर्न वर्क कर रहा है या नहीं। अगर यहाँ पे आप देखो कि तीन ग्रीन तीन रेड, तो फिर से तीन ग्रीन बनेगी, अगर तीन नहीं भी बनी तो दो तो एटलीस्ट बननी ही चाहिए, क्या पता दो दो का फॉर्मेशन फिर से स्टार्ट कर दे।
ये होती है Market Behaviour के यहाँ पे फर्स्ट क्या हुआ, लेट सपोज यहाँ पे ये तीन बनी, फिर ये तीन बनी, ये हो चुका है एक पेयर, मतलब इन दोनों को आप एक पेयर मान सकते हो, तीन तीन। फिर यहाँ पे क्या हुआ है, दो दो, ये हो गया सेकेंड पेयर, फिर हो गया एक एक, ये हो गया थर्ड पेयर। तो बेसिकली ओटीसी मार्केट में मैंने क्या नोटिस किया है कि मार्केट तीन पॉइंट तक एकदम सही फॉर्मेशन देता है, मतलब अगर किसी पैटर्न को बनाना शुरू कर दिया तो थर्ड पॉइंट तक वो एकदम उसी के फॉर्मेशन को कंटिन्यू करेगा एज पर माई नॉलेज, ठीक है। सो हमारी फर्स्ट ट्रेड यहाँ विन कर चुके हैं और बेसिकली हमारा जो टारगेट है वो तो क्या पता कभी का अचीव हो चुका होगा, क्योंकि मैंने फोर्टी फाइव डॉलर की ही सबसे पहले ट्रेड प्लेस की थी, क्योंकि मार्केट मुझको सही बताऊं तो आज इतना अच्छा लग नहीं रहा था जब मैं बैठा था, फिर भी मैंने मार्केट को जस्ट आइडेंटिफाई करने के लिए आधा से एक घंटा दे दिया, इसलिए जो वीडियो है मैं बहुत ही लेट स्टार्ट किया हूँ, ठीक है। सो मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग इसको भी मार्केट को फुलफिल करना चाहिए। सो यहाँ पे हम ट्रेड प्लेस करेंगे एट्टी सिक्स डॉलर की। सो अब मैं यहाँ पे buying के साइड में नहीं जा सकता, अदरवाइज ये अगर ग्रीन की छोटी कैंडल बनती, जैसे वहाँ पे बनी थी ग्रीन की छोटी कैंडल मतलब डोजी, तो मैं वहाँ पे buying के साइड में गया। बेसिकली यहाँ पे अगर बनती तो मैं डेफिनेटली चला जाता। सो यहाँ पे F F L C pattern का फॉर्मेशन स्टार्ट हो रहा है, फुलफिल द लास्ट कैंडल. अगर आप बोलोगे इस पर भी एक डिटेल वीडियो आ जाएगा। और फुलफिल लास्ट कैंडल ये दोनों साइड मूव करता है, मतलब ये ऐसा भी जाता है और अपोजिट भी जाता है। सो, अब हमको एक और ट्रेड प्लेस करनी है। सो, मैं यहाँ पे दो से तीन पेयर और भी ओपन कर लेता हूँ। सो आई होप मैंने आपको ये बात बता दी होगी कि compounding में किन पॉइंट्स को ध्यान रखना है, ठीक है। फिर फिर से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। फर्स्ट कि आपको चार्ट कौन से ओपन करना है जिसमें आप डेली बेस पे ट्रेड करते हो, क्योंकि उसी से आपको ये पता चलेगा कि वो चार्ट उस पीरियड में कैसे मूव करता है। जैसे यहाँ पे एक कलर पैटर्न बना रहा है तो यहाँ पे ये कैसे मूव करता है। सो फाइव सेकेंड, सो यहाँ पे मैंने फाइव सेकेंड की एक अप साइड में ट्रेड प्लेस कर दी है और ये मेरे अकॉर्डिंग एक शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड होनी चाहिए। सो, देखते हैं कि जो रिजल्ट है वो यहाँ पे क्या होता है। सो नो डाउट हमारी ये ट्रेड विन हो चुकी होगी और फाइव सेकंड में मैंने बस यही देख के ट्रेड प्लेस, सो बेसिकली ये ट्रेड तो हमारी विन हो चुकी है, लेकिन ये रिस्क आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, ठीक है। अब ये रिस्क लेने के पीछे का रीज़न सिर्फ यही था, मुझे शोर शोर पता था कि यहाँ पे ये जो कैंडल है उसमें एक buying का प्रेशर आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये जो wick का लेवल था डेफिनेटली मार्केट को इसको फुलफिल करना चाहिए था माई नॉलेज के अकॉर्डिंग, पर मैंने ये नहीं देखा था कि यहाँ पे गैप अप हो चुका है, लेकिन फिर भी इस wick को फुलफिल करना चाहिए था तो यहाँ पे एक buying का प्रेशर आना चाहिए था, मतलब मार्केट इतनी जल्दी इतनी सेलिंग का प्रेशर नहीं आ सकता था। तो इसलिए मैंने पाँच सेकंड की ट्रेड प्लेस की जब इस कैंडल में चार सेकंड का टाइम बचा था, पर पता नहीं क्यों वहाँ पे जो टाइम है वो और भी जल्दी फास्ट मूव किया, जिससे कि हमारी जो ट्रेड है वो तो यहाँ पे सही प्लेस हो चुकी है और हम विन भी कर चुके हैं। लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है, ठीक है। आप देखोगे तो मैंने जब फाइव सेकेंड ट्रेड इसीलिए प्लेस की क्योंकि मुझे पता था इस ये जब तक कैंडल और होगी तब तक ये इस पॉइंट को यहाँ पे ब्रेकआउट करके नहीं जा सकती, ठीक है। मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग इस पॉइंट को लिए ब्रेकआउट करके नहीं जा सकती, इसीलिए मैंने जल्दी से ट्रेड प्लेस की। और आप देखो कि जैसे ही पाँच सेकंड का टाइम खत्म हुआ उसी पॉइंट से मार्केट में सेलिंग है वो और ज़्यादा एग्रेसिवली आना शुरू हो गई। तब तक मार्केट क्या उसी पॉइंट पे रुका हुआ था, इसीलिए मैंने यहाँ पे पाँच सेकंड की ट्रेड प्लेस की थी। अगर मैं यहाँ पे दस सेकंड पंद्रह सेकंड में चला जाता तो डेफिनेटली मैं ट्रेड को लॉस कर सकता था। सो बेसिकली पाँच सेकंड में भी एक दो स्ट्रेटेजी होती है, मतलब एक मिनट की कैंडल दे के आप पाँच सेकंड की ट्रेड प्लेस कर सकते हो। मैंने बहुत बार किया है और बहुत लोगों के किया है, ठीक है, कि पाँच सेकंड की ट्रेड प्लेस करके मैंने जो अकाउंट था उसको कितनी बार बचा लिया लोगों के अकाउंट को, ठीक है। सो ये भी पूरी एक स्ट्रेटेजी होती है कि मार्केट को आपको buying और सेलिंग के जो गेम होता है उसको जब तक आप क्रैक नहीं करोगे तब तक आप इन बातों को मास्टर नहीं कर पाओगे। एक बार ये अगर आप सीख गए तो नो डाउट आप सिर्फ पाँच सेकंड की कैंडल से ही इतना प्रॉफिट बना लोगे जितना लोग वन मिनट की कैंडल को आइडेंटिफाई करके नहीं बना सकते। तो दस मिनट का टाइम हो चुका है, लेकिन मैं आज टाइम को नहीं देखूंगा। अपनी compounding है वो एकदम सक्सेसफुली हो रही है, तो मैं यहाँ पे आज के अपनी लास्ट compounding करूँगा थर्टी सिक्स डॉलर की। सो बेसिकली मेरा जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हो चुका है। तो मैं यहाँ पे कोई भी लालच करके मेरे जो कैपिटल है उसको मैं बिल्कुल भी लॉस नहीं करने वाला हूँ, सिर्फ आपको ये दिखाने के लिए कि मेरे यहाँ पे back to back trade win हो रही है, ठीक है। जो विन हो रही है वो आपके सामने, लॉस हो रहा है वो भी आपके सामने। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप ट्रस्ट करो या ना करो। बेसिकली वीडियोस का पर्पज़ सिर्फ नॉलेज बनाने के लिए है, तो उसको सिर्फ वहीं तक रखा करो कि ये बंदा नॉलेज दे रहा है तो इससे नॉलेज ले लो बस। और जो भी आपका डाउट है वो कमेंट किया करो, जिससे मुझे भी पता चले कि मैं नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ। अदरवाइज मेरे पास वही दो बोरिंग से टॉपिक होते हैं कि वीडियो मतलब कैंडल रीडिंग और compounding. सो आप भी अगर कुछ डाउट लेके आओगे तो मैं डेफिनेटली उस पर ट्राई करूँगा, एफर्ट लगाऊंगा। अब हर चीज़ तो मुझे पता नहीं कि आपके माइंड में क्या चल रही है। अब मैं जो भी आपको बोलता हूँ आप बस वही कमेंट कर देते हो, अपने साइड से भी कुछ कमेंट किया करो, पॉइंट बना कमेंट किया करो। फर्स्ट के wick से रिलेटेड आज इसने बोला है तो wick से रिलेटेड कमेंट करते हैं, फिर सेकंड टॉपिक भी कमेंट कर दिया करो, मतलब एक ही कमेंट में फर्स्ट में लिख दिया करो wick से रिलेटेड जो भी डाउट है, सेकंड में खुद पर्सनल से रिलेटेड कुछ भी डाउट है वो लिख दिया करो। सो इस wick को भी market fullfill करेगा एज पर माई स्ट्रेटेजी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे डोजी का लेवल था। सो यहाँ पे थर्टी सिक्स डॉलर की ट्रेड पीस करूँ, अगर ये सेलिंग में आएंगे तो नो डाउट मैं यहाँ पे जाऊँगा। सो अब देखते हैं कि यहाँ पे ये जो अपनी लास्ट ट्रेड होगी, सो देखते हैं एंड मोमेंट पे अगर ये किसी भी पॉइंट पे अगर ये नीचे आई तो मैं डेफिनेटली यहाँ पे जाऊँगा, ठीक है। अब ऐसा क्यों, मैं आपको सिंपल बता देता हूँ। सबसे पहले wick, wick एकदम हेल्दी बनी है, ठीक है। सो यहाँ पे पंद्रह सेकंड में क्या पता नीचे आ जाए, तो मैं यहाँ पे मिस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहता, ठीक है। दस सेकंड में भी आ सकती है, तो मैं यहाँ पे ट्राई करूँगा कि एंड पॉइंट तक भी इसके साथ में जाऊँ। सो ये अब नहीं आएगी नीचे, ठीक है। सो मैं यहाँ पे इतना श्योर क्यों था कि मैं यहाँ पे बार बार टाइम को स्विच करके यहाँ पे ट्रेड प्लेस करने के लिए मर रहा था, ठीक है। सो यहाँ पे सिंपल रीज़न था, जैसा मैंने आपको दो पॉइंट बताया, जैसी मेरी नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग। यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे भी सेम ही कैंडल बनी है, लेकिन यहाँ पे फिर भी इस पर डिफरेंस क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों ही कैंडल डोजी बनी है। अब मैं यहाँ आपको यही बताना चाहता था, डोजी मतलब ये कैंडल नहीं होती है, डोजी मतलब ये भी होती है जो buying और सेलिंग का गेम होता है वही होती है डोजी। डोजी में क्या होता है बेसिकली, अगर अब इस वीडियो में तो मैं आपको बताऊंगा नहीं, फिर वीडियो और भी ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है।
सो बेसिकली डोजी क्या होती है कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बाइंग जितनी आई थी उतनी सेलिंग भी आई थी, मतलब बाइंग इस पॉइंट तक जाके आ चुकी है, लेकिन इसमें जो सेलिंग है वो भी आ चुकी है, ठीक है। तो बायर्स मतलब, अब सॉरी मैं आपको फिर से बता देता हूँ। सो wick में क्या होता है, बेसिकली मार्केट में बायर्स है वो इस पॉइंट तक जाके आ चुके हैं, फिर इसमें क्या हुआ, फिर से इसमें सेलिंग आना शुरू हुई है। तो अब जो बायर्स इस पॉइंट तक जाके आ चुके हैं वो इस पॉइंट को वापस टच करने की ट्राई करेंगे। यही होती है wick को फुलफिल करने के पीछे का रीज़न। अब मैं ये, अब जब तक आप buying और sellin के गेम को नहीं समझोगे तब तक आप इन पॉइंट्स को मैं चाहे कितना भी एक्सप्लेन कर दूँ आप उसको समझ नहीं पाओगे। सो इसको अपन एक पर्टिकुलर वीडियो में ही एक्सप्लेन करूँगा जिससे कि आपको फर्स्ट वो प्रॉपर पता चल जाएगा, ठीक है। अब जब buying की कैंडल में सेलिंग का प्रेशर आता है तभी वो उसको फुलफिल करती है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे क्या हुआ है, इसमें buying का प्रेशर आया था, फिर इसमें सेलिंग का प्रेशर आया और यहाँ पे wick बनी तो इसको फुलफिल किया। लेकिन मैं इस पॉइंट पे नहीं जाता क्योंकि यहाँ पे डोजी बनी है तो यहाँ पे आप चले भी जा सकते थे, लेकिन जैसी मेरी नॉलेज है उसके अकॉर्डिंग मैं कि आपको क्या बोलना चाहता हूँ, यहाँ पे अगर आप इस कैंडल को देखोगे, यहाँ पे buying कैंडल बनी और ये जो कैंडल बनी है वो एकदम सिमिलर बनी है, लेकिन इसमें wick ज़्यादा बड़ी बनी है। तो जहाँ पे wick ज़्यादा बड़ी बने कैंडल की बॉडी से भी, मतलब एक लेवल तक बने, मतलब एक एक ठीक है, अगर एक दो हो, जैसे मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत बता भी देता हूँ, ठीक है। ये बनी लेट सपोज बॉडी, सो हम बॉडी बना लेते हैं इस पॉइंट पे, ठीक है। ये बनी बॉडी, ये एक बॉक्स पूरी बॉडी मान लो, ठीक है, और ये बनी wick. सो एक बॉक्स तो wick का बन गया और एक बॉक्स बॉडी का बन गया, ठीक है। अब सेकेंड सिनेरियो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे लेट सपोज ये बनी बॉडी, देन यहाँ पे दो बॉक्स बनी wick, मतलब यहाँ पे जो बॉडी है और जो wick है उसमें डिफरेंस क्या है कि बॉडी एक है तो wick दो पॉइंट तक जाके आ चुकी है, मतलब जो दुगनी है, आप इसे सिंपल समझ सकते हो, इसमें एक गुना है और इसमें दो गुना है, मतलब बॉडी से wick का। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो wick है वो यहाँ पे उसकी एक गुनी है, मतलब आप यहाँ पे आप सिंपली देख पाओगे। सो आपको क्या करना है, wick सिर्फ एक ही बारी तक फुलफिल करती है, यही आपको मानना है। जैसे आप देखोगे यहाँ पे आप चले जाते और यहाँ पे आप ट्रेड को विन कर लेते, तो आपने ट्रेड विन कर ली। अब नेक्स्ट टाइम मार्केट चाहे कितनी भी wick बनाए buying तक, आपको ट्रेड प्लेस नहीं किया। जब मार्केट चेंज हो तभी आपको फिर से नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी फाइंड करनी है। यहाँ पे भी आप जा सकते थे, लेकिन यहाँ पे एक हैमर बनी है तो यहाँ पे आपको मेरे अकॉर्डिंग नहीं जाना चाहिए था। क्या पता मार्केट यहाँ पे एरर कैंडल दे दी हो, इसलिए देन यहाँ पे मैं फिर से मार्केट ने buying का पैटर्न यहाँ पे शुरू कर चुका है। सो मुझे पता नहीं आपको समझ में आया भी होगा या नहीं आया होगा। यहाँ पे आप देखोगे जैसे मैंने आपको बोला ये एक डोजी बनी, यहाँ पे wick थी, wick को मार्केट ने क्या क्या फुलफिल किया। जैसे अपने फर्स्ट टाइम में ट्रेड प्लेस की थी वही यहाँ पे सिनेरियो बना और यहाँ पे इसको फुलफिल किया, ठीक है। सो आई होप आपको कुछ ना कुछ तो सीखने को मिला होगा। अब पर्टिकुलरली मेरे इस वीडियो का टारगेट सिर्फ यही था कि compounding के बारे में आपको जो रीज़न है वो एक्सप्लेन करूँ। सो सबसे पहले आपको चार्ट कौन सा ओपन करें जिसमें आपको daily trade करना आता हो, ताकि आप उसके बारे में हर एक पॉइंट क्लियर हो, जैसे उसमें कलर पैटर्न कैसे वर्क करता है, ट्रेंड कैसे वर्क करता है, देन और भी दो तीन पॉइंट, ठीक है। देन सेकेंड आपको क्या ध्यान रखना है compounding में कि दो से तीन स्ट्रॉन्ग पॉइंट को लेके चलना है।
जैसे हमने हमारी फर्स्ट ट्रेड क्यों प्लेस की थी, क्यों? क्योंकि वहाँ पे wick का लेवल था, वी पैटर्न था और और भी ज़्यादा सिनेरियोज थे हॉरिजॉन्टल लाइन के भी। देन वहाँ पे Market Behaviour भी वर्क कर रहा था, समझे। तो ऐसे तो दो तीन पैटर्न को आप कंपाउंड करके ट्रेड करोगे तो डेफिनेटली आपको जो रिजल्ट है वो और भी ज़्यादा अच्छे मिलने शुरू हो जाएंगे। सो आई होप आपको आज भी कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अब बेसिकली मेरा जो बोलने का तरीका है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है और मैं हर एक टॉपिक बोलने मैं हमेशा यही सोचता हूँ कि जो चीज़ मुझको पता है वही आपको पता होगी, इसलिए मैं हर चीज़ को ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करता हूँ। सो अगर आप चाहते हो कि मैं हर एक चीज़ को ढंग से एक्सप्लेन करूँ सो आप कमेंट में जरूर से बता देना, क्योंकि वीडियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा लंबे बन जाता है, तो मैं सोचता हूँ क्या पता कोई देखे या ना देखे, दैट्स वाई. सो जो भी मैंने बोला वो प्लीज़ आप ज़रूर से कर देना, कमेंट करने का, और एक जेन्युइन कमेंट करने का जो आपके दिल से निकले, ठीक है। सो आई होप आपको आज भी कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। So okay friends, thanks for watching.